नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है मनोज और आप सभी लोगों का हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। तो आज के यह video second order differential equations पर है, जहां पे हम Particular integral को पढ़ेंगे, जिसमें मैंने यहाँ पे तीन केस ले रखे हैं, जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हो। तो इनको हम वन बाय वन करके एग्जाम्पल की मदद से समझेंगे। अभी आपकी समझ में नहीं आ रहा होगा कि यहाँ पे अभी ये क्या लिखा हुआ है, तो चलिए हम थोड़ा सा इसका और एक ओवरव्यू देखते हैं, फिर हम यहाँ पे एग्जाम्पल लेंगे और वन बाय वन करके आपको मैं यहाँ पे केस को समझाऊंगा। ओके, सो हमें पता है कि हमारा सिंबॉलिक फंक्शन जो होता है f of d y equal to, हमने देखा था कि complementary function में यहाँ पे हम जीरो रख दिया करते थे, लाइक ओके। सो मैं यहाँ पे अभी क्यू रख रहा हूँ और क्यू, क्यू के पास में हो सकता है जीरो हो। अगर जीरो होगा तो हमें यहाँ पे complementary function ही केवल निकालना है, यहाँ पे पी आई की हमें कोई ज़रूरत नहीं, यानी कि Particular integral. ओके, सो यहाँ पे क्यू, अगर क्यू के इक्वल में अगर कोई वैल्यू होती है तो हमें यहाँ पे पी आई भी निकालना होगा, तो उसका एक हमें जनरल सॉल्यूशन मिल जाएगा। सो हम इसे क्या लिख सकते हैं, वाई। सो आपका जो यहाँ पे सिंबॉलिक फंक्शन है यानी कि एफ ऑफ टी, तो आपका क्यू में इससे डिवाइड दे दिया जाएगा। ओके, तो ये टर्म आपको याद होना चाहिए। तो केस नंबर वन में देखिए आप, यदि हमारे पास, मैं यहाँ पे कंडीशन ले रहा हूँ, इफ अगर q is equal to E F of sorry E की पावर ए एक्स होता है, ठीक है, तो ये कंडीशन आप याद रखें। अगर ए एक्स होता है, हो सकता है कि प्लस में भी ए एक्स हो, ठीक है, जैसे कि मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ, वन प्लस ई की पावर ए एक्स हो, ये भी हो सकता है क्यू बराबर, राइट। सो अभी मैं फ़िलहाल इसे मान के चल रहा हूँ। तो इसके अकॉर्डिंग देखिए यहाँ पे क्यू आपका ए एक्स है एफ ऑफ डी। ओके, अगर आपका a not equal to zero है, ए यहाँ पे क्या है आपका कॉफिशिएंट है ई का। ओके, तो यहाँ पे कॉफिशिएंट को डी में रख देंगे, ठीक, तो हमारा ये फर्स्ट केस तैयार हो जाएगा। सो, यहाँ पे सेकंड केस आता है हमारा। तो सेकंड केस में हमारा क्या है, अगर आपका एफ ऑफ ए जीरो आ जाता है, सपोज, वैसे आपका ये जीरो नहीं आना चाहिए तो आपका यहीं पे सॉल्व हो जाएगा। अगर आपका ये जीरो आ जाता है, जैसे मैंने लिख भी रखा है f of a equal to zero, तो आपको उसका डिफ्रेंशिएट करना होगा इस वाले टर्म का, ठीक है, और फिर आपको ये जीरो नहीं आना चाहिए, ठीक। अगर ये भी जीरो आ जाता है तो आपको फिर से यहाँ पे सेकेंड टाइम डिफ्रेंशिएट करना होगा, सॉरी यहाँ पे बनी आएगा, ओके, तो इसका आपको सेकंड टाइम भी डिफ्रेंशिएट करना होगा। फिर आपका ये भी जीरो नहीं आना चाहिए, अगर ये फिर से जीरो आ गया तो आपको थर्ड टाइम फिर डिफ्रेंशिएट करना होगा। तो बस इतनी सी इसमें बात थी, ठीक है, ये थ्री केसेस के अंदर जो कि एक दूसरे से रिलेटिव हैं। अब हम यहाँ पे एग्जाम्पल लेते हैं एक और उसकी मदद से इसे समझते हैं।
तो अब हमने यहाँ पे एक क्वेश्चन ले लिया है और इस क्वेश्चन को हम जो है फर्स्ट केस के अकॉर्डिंग सॉल्व आउट करेंगे, ठीक है। सो सबसे पहले हमें यहाँ पे सी एफ निकालना होगा, यानी कि complementary function. तो इसके लिए हमारी एक्सिलरी इक्वेशन क्या हो जाएगी, four m square plus four m minus three equal to आपका ई टू एक्स। अब यहाँ पे ई टू एक्स है, ये आपका क्यू है, okay. So a is a coefficient of e. So इसके बाद हम यहाँ पे क्या करेंगे, इसका हम फैक्टर करेंगे, ओके। सो इसका फैक्टर करने के लिए थ्री से आप फोर में मल्टीप्लाई करोगे तो आपका ट्वेल्व हो जाएगा, ट्वेल्व हो जाएगा यानी कि सिक्स माइनस टू कर देंगे तो आपका फोर आ जाएगा। So four m square plus आपका सिक्स एम, देन आपका ये माइनस आपका टू एम, फिर आपका माइनस में थ्री इक्वल में आपका टू एक्स, ओके। सो आप यहाँ से टू एम कॉमन ले लीजिए, टू एम आपने कॉमन ले लिया तो आपका ये हो गया टू एम प्लस आपका ये हो गया थ्री, ओके। सो आप यहाँ पे वन कॉमन ले लीजिए तो आपका टू एम देन आपका प्लस देन आपका थ्री इक्वल में आपका ई की power two x, right. So आपका ये हो गया two m minus one then two m plus three. So two m minus one and equal में आपका zero, so two m plus three then equal में आपका जीरो। सो व्हाट, सो आपका ये आएगा एम इक्वल टू वन को उधर लेके तो one upon two m one लिख देता हूँ, ठीक है। और एम टू आपका जो आ गया वो आ गया आपका थ्री अपॉन टू। तो यहाँ पे जो रूट है वो इक्वल नहीं आ रहे हैं, तो उस कंडीशन हम क्या करेंगे, सो, आपका यहाँ पे सी एफ जो होगा यानी कि complementary function जो होगा वो हो जाएगा आपका c one e to the power one upon two x plus c two e to the power three upon two x, okay. तो यहाँ पे आपका जो है सी एफ निकल आया। सी एफ जब आपका निकल आया तो अभी आपको ई टू एक्स और दे रखा है। अगर यहाँ पे आपका जीरो होता तो यहीं पे आपका सवाल सॉल्व हो जाता, लेकिन आपको दे रखा है ई की पावर टू एक्स, तो हमें आगे भी इसमें पर्टिकुलर निकालना होगा। So now particular, now P I लिख देता हूँ शॉर्ट में, ठीक है। सो particular integral को हम निकालेंगे तो अभी मैंने आपको बताया इक्वेशन क्या होते हैं हमारी वाई, ठीक है। क्यू आपका क्या है यहाँ पे ई की पावर टू एक्स अपॉन में आपका एफ ऑफ डी क्या है यहाँ पे, एफ ऑफ डी आपका ये वाला टर्म होता है, ठीक है, ये वाला टर्म। सो हम यहाँ पे क्या लिख लेंगे, इसे एफ ऑफ डी लिख लेंगे। तो अभी मैं यहाँ पे एफ ऑफ ए लिख लेता हूँ आपको समझाने के लिए, ठीक है, यानी कि टू आ जाएगा यहाँ पे। सो इसमें मैं लिख लेता हूँ आपका ई टू एक्स अपॉन में आपका फोर है, फोर एम है तो आपका यहाँ पे टू की पावर टू, देन आपका प्लस, फिर आपका फोर इंटू में आपका टू, देन माइनस में आपका थ्री, राइट। जब इतना हो जाए तो उसके बाद आपको यहाँ पे क्या करना है, सिंपली ई की पावर टू एक्स अपॉन आपका ये कितना हो गया four, four into four sixteen, sixteen plus four into two eight minus में आपका थ्री, देन आपका ट्वेंटी, यानी कि आपका ये हो गया twenty one, twenty one into the two x, ठीक है। तो आपका यहाँ पे क्या है, आपका जो एफ ऑफ ए है वो आपका जीरो नहीं बल्कि ट्वेंटी वन आया है। क्या आया है यहाँ पे, f of a not equal to zero बल्कि इक्वल टू क्या आया है यहाँ पे, ट्वेंटी वन आया है। तो हमें ये वाले स्टेप की कोई ज़रूरत नहीं है, केस टू और केस थ्री की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आपका सवाल यहीं पे सॉल्व हो जाएगा। तो फाइनली आप इसका आंसर क्या लिखोगे, सो, आपका इसका आंसर लिखना होगा general solution, general solution, okay, solution y equal to आपका सी एफ क्या निकला, सी एफ निकला आपका सी वन ई की power one upon two x plus आपका क्या निकला सी टू ई की power three upon two x, then plus में आपको क्या लिख देना है एफ ऑफ ए, यानी कि सॉरी आपका बाई, ठीक है। सो वाई बराबर यानी कि पी आई है ये आपका, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ P I, right. So right, so P I आपका क्या निकला, प्लस कर देंगे आप इसे ई की पावर टू एक्स अपॉन की ट्वेंटी वन, करेक्ट। सो आपका ये फाइनल आंसर निकला है। अब हमने यहाँ पे केस नंबर वन तो देख लिया, अब केस नंबर टू और देखते हैं। सो, अब हम यहाँ पे सेकंड क्वेश्चन निकालेंगे, ठीक है। इस सेकंड क्वेश्चन की मदद से यहाँ पर हम case number two and case number three को समझ लेंगे और साथ में हमें यहाँ पे केस नंबर वन भी और अच्छे से समझ में आ जाएगा। सो, हम यहाँ पे सबसे पहले क्या लिखेंगे, इसकी auxiliary equation. So auxiliary equation इसकी क्या होगी हमारी, m square minus two m plus one, right. So equal में आप यहाँ पे अभी जीरो मान के चलोगे, करेक्ट। अभी आप ये एक्स नहीं लिखोगे, क्यों? क्योंकि अभी हम यहाँ पे क्या निकाल रहे हैं, सी एफ यानी कि complementary function. सो इसका जब आप फैक्टर करोगे तो इसका फैक्टर क्या हो जाएगा, सो आप यहाँ पे ध्यान से देखें तो ये आपका एक फॉर्मूला बनना है ए माइनस बी का whole square. So a minus b का होल स्क्वायर जब यहाँ पे बन रहा है तो मैं यहाँ पे एम माइनस वन इसे लिख सकता हूँ, राइट, इक्वल में आपका जीरो। सो अगर मैं इसे m minus one and m minus one लिख लूँ तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। क्यों? क्योंकि जब इनका हम मल्टीप्लाई करेंगे एक दूसरे से तो हमारी ये वाली वैल्यू आ जाएगी, राइट। सो इसके बाद हम, हम यहाँ पे क्या करेंगे, m माइनस वन and m minus one, correct, equal में आपका जीरो, इक्वल में आपका जीरो। सो आपका एम वन यहाँ पे जो निकलेगा और एम टू जो निकलेगा वो आपका इक्वल निकलेगा वन एंड वन। जब आपके यहाँ पे इक्वल की कंडीशन आती है तो आपका यहाँ पे complementary function जो होगा वो ऑलवेज होगा c one plus c two x bracket close, so a की पावर एक्स, ए की पावर एक्स इसलिए क्योंकि हमारा वन आ रहा है ए की कॉफिशिएंट पर, राइट। सो हमारा यहाँ पे जो है सी एफ निकला आया। सी एफ के निकलने के बाद अब हम यहाँ पे निकालेंगे पी आई यानी कि पर्टिकुलर फंक्शन, ठीक। सो पी आई को निकालने के लिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, हमारे पास होता है y equal to q upon f of d, right. So हम यहाँ पे लिखेंगे q, q आपका कितना है e x upon f of d आपका कितना है डी स्क्वायर माइनस की टू डी प्लस की वन, करेक्ट। जब आप इतना लिख लें तो उसके बाद आपको यहाँ पे क्या करना है, इसका कॉफिशिएंट कितना है वन है ना, क्यों ए की ए यहाँ पर कितना होता था वन, तो हम यहाँ पे लिख देंगे वन। सो ई की पावर एक्स देन वन, वन की power one minus two into one two होता है, देन आपका प्लस में वन। तो जब आप इसको नीचे सॉल्व करोगे एफ ऑफ ए, तो एफ ऑफ ए आपका क्या निकलेगा जीरो, एफ ऑफ ए आपका क्या निकल रहा है जीरो। तो मैंने आपको बताया था अभी अगर एफ ऑफ ए अगर आपका जीरो आ जाए तो हमें इस वाली टर्म का जो है डिफ्रेंशिएट करना होता है, तो हम इसका डिफ्रेंशिएट करेंगे, ठीक है। सो मैं इसे ब्लू से कर लेता हूँ और so y equal q upon f of d, sorry a, okay. So जब आप इसे इतना करोगे तो इसके लिए हमें क्या करना होगा यहाँ पे, ओके सो मैं इधर कर लेता हूँ इसे, राइट। सो y इक्वल में q आपका कितना है e की पावर x डॉट में, सॉरी यहाँ पे एक टर्म भूल रहे हैं, हमारा x और आएगा, राइट। सो उसके बाद e of x then x, so f of d, यानी कि इसका आप डिफ्रेंशिएट करोगे तो कितना हो जाएगा, डी स्क्वायर है तो आपका टू डी माइनस टू डी यानी कि टू ओनली, सो प्लस में वन है यानी कि जीरो, राइट। सो इसके बाद अब इसका कॉफिशिएंट क्या है वन, जब आप यहाँ पे कॉफिशिएंट को रखोगे तो आपका ये हो जाएगा x ई की पावर x अपॉन का टू इंटू वन यानी कि टू माइनस के टू, आपका यहाँ पे जो f dash of a equal में आ रहा है वो आ रहा है जीरो, फिर से आपका जीरो आ गया। तो जीरो आने की कंडीशन आप यहाँ पे थर्ड केस देखेंगे तो y equal to q x square हो जाएगा, ठीक है। Q आपका पता है ना ये x है इसलिए मैं लगा रहा हूँ इसे, देन डैश इक्वल टू क्या है आपका a, यानी कि इसका हमें डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा इस वाले टर्म का, इस वाले टर्म का। सो एक्स स्क्वायर ई की power x upon two d है, तो डी के रेस्पेक्ट में करेंगे तो ओनली आपका टू आएगा डिफ्रेंशिएट, ये आपका जीरो हो जाएगा। सो आपका यहाँ पे फाइनल आंसर आ गया है पी आई, ठीक है। तो पी आई हमारे निकल आया। अब हमें यहाँ पे निकालना होगा general solution. So general solution के लिए हम लिखेंगे y इक्वल में C F plus P I, right. So C F आपका क्या निकला है यहाँ पे, सी एफ आपका निकला है okay C one plus C two x bracket close e की पावर एक्स देन प्लस, और आपका फाइनल पी आई क्या निकला, एक्स स्क्वायर ई की power x upon two, right. So आपका ये आंसर आ गया। आई होप आपको आज के थ्री केस विद एग्जांपल्स आपको समझ में आए होंगे, और ये एग्जाम्पल आपके थ्री केसेस से जब यूज़ किए गए हैं जब आपका q equal to e की पावर x हो, तभी आप इनको यूज़ करें। ओके, सो मिलते हैं अगली वीडियो में, लेकिन उससे पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन पर भी क्लिक कर लेना, जिससे कि आपके पास हमारी वीडियो के नोटिफिकेशन समय पर आते रहें। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप लाइक और शेयर कीजिए, जिससे कि और लोगों की भी हेल्प हो पाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thanks for watching and happy learning. जय हिंद, जय भारत।